अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the channel once again. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस गाड़ी का Short Review करेंगे वो है Pakistani alto 660cc 2020 का मॉडल है। और इस गाड़ी को मैंने क्यों रखा हुआ है और मेरा Experience कैसा है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये गाड़ी जो है वो मेरी सेकंड Car तो नहीं आप कह सकते, आप इसको थर्ड Car कह सकते हैं क्योंकि आ, मेरे पास एक आर एक्स एट भी है। और इस गाड़ी को मैं जो है वो डेली ड्रिवन के तौर पे इस्तेमाल करता हूँ। और क्योंकि ये रफ़ एंड टफ़ है और मुझे इसको आ, ये प्रैक्टिकल बहुत है। अगर आप किसी रश वाले एरिया में रहते हैं तो आपके पास एक ऐसी गाड़ी होनी चाहिए जिसको आप आ, हर जगह पे आप इसको लेके जा सकें, पार्क कर सकें। क्योंकि अगर आप बड़ी गाड़ी को किसी जगह पे पार्क करना चाहते हैं ना और तो आपको डर रहता है कि यार मैं इसको यहाँ पे पार्क करूँगा तो कोई बाइक वाला ना साथ लगा दे या कोई बच्चा ना उसको आ, कोई चीज़ किसी चीज़ से स्क्रैच कर देना, तो आपको इशू रहता है। तो इसलिए आपके पास जो है ना एक, अगर आपके पास बजट है तो आपके पास एक इस तरह का छोटा पैकेट और बड़ा धमाका जो है ना वो गाड़ी आपके पास होनी चाहिए। अच्छा, इसको रखने की रीज़न ये थी आ, क्योंकि इससे पहले मेरे पास एक जापानीज़ हसलर भी रही है और उसमें मुझे थोड़ा सा इशू ये आता था कि उसका जो एसी है ना उस पर आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। जब टेम्परेचर होता है ना बाहर तकरीबन 45, 46, 47 चल रहा होता है तो उस टाइम वो उसका एसी ट्रैफिक के अंदर जो है वो इतना अच्छा काम नहीं करता। लॉन्ग पे गुजारा करता है, लॉन्ग पे भी गुजारा करता है। तो अगर हम इससे कंपेयर करें तो मेरा ख्याल है कि Pakistani 660cc कैटेगरी के अंदर जो Pakistani गाड़ी है उसमें ये Best Car है और इसका एसी जो है वो हज़ार सीसी तेरह सौ सीसी गाड़ी के बराबर चलता है। शुरू में मैं भी बिलीव नहीं करता था, लेकिन जब मैंने Experience किया तो मैंने फ़ील किया कि वाकई इसका जो एसी है वो बहुत बेहतर है।
बहुत बेहतर है, बहुत अच्छा है और आपको बिल्कुल भी फील नहीं कराती कि बाहर टेम्परेचर ज़्यादा है, गर्मी है और अंदर गाड़ी के जो है वो आपको कूलिंग पूरी नहीं मिल रही। एक तो ये चीज़ है। दूसरा ये है कि अगर आपने इस गाड़ी को रखना है तो आपके इसकी जो गाड़ी के टायर है ना वो आपको चेंज करवाने चाहिए, क्योंकि ओरिजिनल जो स्टॉक टायर लग के आता है गाड़ी को वो छोटा होता है, उस पर आपकी जो गाड़ी की जो Braking है और Road grip है वो इतनी अच्छी नहीं रहती। आ, मैंने इसमें जो अभी टायर डाले हुए हैं वो है एक सौ पचहत्तर सत्तर तेरह की प्रोफाइल लगी हुई है। अच्छा, इसमें क्या होता है कि आप जब गाड़ी को बड़ा टायर डलवाते हैं तो लोगों का समझना है कि इसमें आपकी आपको average पे आपको बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो मेरा ख्याल है कोई एक आधे लीटर का फ़र्क पड़ता है, इससे ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ता। और क्योंकि अभी भी मेरे पास जो है गाड़ी की average है वो लोकल के ऊपर, क्योंकि मैं बहुत रश वाले एरिया में रहता हूँ, यहाँ पे जो है वो बार बार ब्रेक लगती है, तो मेरे पास ये लोकल पे सत्रह अशारिया सात की average अभी भी दे रही है विद एसी। और अगर बगैर एसी के चलाएंगे तो average और बेहतर होगी। अगर आप किसी बड़े शहर में रहते हैं और जहाँ पे आपको एक सिग्नल से दूसरे सिग्नल तक का डिस्टेंस ज़्यादा है तो वहाँ पे आपको ईजीली बीस, इक्कीस, बाईस तक की आपको average देती है। लॉन्ग की बात करें तो लॉन्ग पे अगर मैं इसको सौ तक चलाऊँ, हंड्रेड तक, तो ये मुझे अठारह प्लस देती है, समटाइम उन्नीस भी देती है। तो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छी average है। अच्छा, बड़े टायरों के साथ आपको ये होता है कि इन टायरों के साथ आपकी Road grip तो अच्छी होगी और Braking भी अच्छी होती है। थोड़ा सा आपको Suspension पे कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है कि Suspension थोड़ी सी गाड़ी की जो है वो स्टिफ हो जाती है। अच्छा, उसका सोल्यूशन ये है कि अगर आप गाड़ी में जो हवा है वो चौबीस पच्चीस तक रखते हैं, मतलब कि तीस इकतीस करने की ज़रूरत नहीं है, चौबीस चौबीस पच्चीस पे भी गाड़ी बहुत अच्छी चलती है। आ, कोई आ, मुझे कोई आ, बुरा फील नहीं हुआ। तो चौबीस पच्चीस पे ये कि आपकी गाड़ी की जो Suspension है वो बेहतर रहती है, क्योंकि Suspension के अंदर जो है वो tyres का बहुत बड़ा जो है वो एक रोल है। और टायर हमेशा कोशिश करें कि जब आप टायर डलवाते हैं तो गाड़ी का टायर जो है वो चेक करके डलवाएं कि आप जो भी ब्रांड का ले रहे हैं या जो भी जिस क्वालिटी का भी ले रहे हैं आप, वो सॉफ्ट होना चाहिए। अगर सॉफ्ट होगा तो आपकी Suspension बेहतर रहेगी। आ, ये बात हो गई। और दूसरा ये है कि इसकी जो ड्राइव है वो बहुत अच्छी है, गाड़ी में जो स्पेस है वो बहुत अच्छी है। आ, आ, रूम जो है वो भी काफ़ी बड़ा लगता है आपको, बाहर से लगता है कि गाड़ी छोटी सी है, लेकिन अंदर बैठ के आपको फील आती है कि गाड़ी के अंदर जो है वो स्पेस बहुत अच्छे अच्छी है। और इवन की जो बैक सीट पे भी अगर आप बैठते हैं तो वहाँ पे भी लेग स्पेस बहुत है। एक गाड़ी में इशू है कि गाड़ी के अंदर स्पेयर व्हील नहीं देती कंपनी, वो एक इन्फ्लेटर दे देती है। भाई अगर टायर फट जाए तो फिर हम कहाँ जाएँ? जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं जब लाहौर से आ रहा था are x eight के ऊपर, तो रात का टाइम था और मैं स्पेयर व्हील अपना निकाल के लाहौर रख गया। बस वो मेरी उस दिन बैड लग थी कि मैं निकाल के मैंने रख दिया क्योंकि मेरे पास सामान था। तो मैंने कहा यार चलो टायर नए हैं गाड़ी के तो कोई बात नहीं। तो भाई बेशक टायर नए हों, अगर बुरा वक्त आया तो आ, नया टायर भी फट जाता। तो उस दिन मेरा रात को ऐसे ही हुआ कि मेरी गाड़ी की हवा निकली और मुझसे गलती है कि मैंने इन्फ्लेटर भी लगाया लेकिन नहीं बात बनी। फिर मैंने कहा चलो ये पास ही क्या मताम आ रहा है, तो मैं इसको आराम आराम से ले जाता हूँ। जब मैं लेकर गया तो मेरा टायर जो है वो बिल्कुल फारिग हो गया। फिर मुझे लाहौर दोबारा जाना पड़ा, वहाँ से एक और गाड़ी पे, और वहाँ से अपना टायर लेकर आना पड़ा। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो गाड़ी में टायर आपने ज़रूर रखना है। इस गाड़ी में जगह नहीं है तो जगह बनानी पड़ती है, जैसे मैंने बनाई हुई है। ये आप देख सकते हो, मैंने आपको आपके साथ शेयर किया कि मैंने गाड़ी में कैसे स्पेयर व्हील रखा है। और ये स्पेयर व्हील आपको मार्केट से ईजिली जो बाहर की गाड़ियाँ आती हैं वो वाला टायर आपको मिल जाता है। ये मैंने ख़रीदा था तकरीबन कोई आठ हज़ार के करीब, और इसको इस तरह आपने एडजस्ट कर लेना है तो आपके पास एक जो है वो स्पेयर व्हील की ऑप्शन आ जाएगी। और दूसरी बात यह है कि इस गाड़ी को आ, लोगों लोग समझते हैं कि छोटी गाड़ी है तो चढ़ाइयों पे कैसे चढ़ेगी। तो भाई इस गाड़ी को मैं डायनो वैली तक लेकर गया हूँ और इसने कोई तंग नहीं किया और, और पूरी पैक फुल फुल लोडेड गाड़ी में लेकर गया हूँ और ये ईजीली चढ़ती गई और कहीं पे भी मुझे कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ा कि भी यार गाड़ी में जान नहीं है, अंडर पावर है या कहीं पे लैग है, और बहुत अच्छा जो है इसने साथ दिया। तो आ, इस गाड़ी में एक आरपीएम मीटर नहीं आता, वो मैंने ये ये एक लगाया हुआ क्योंकि आपको पता है मुझे शशकों का शौक़ है। और रिम्स जो है वो आ, मुझे ये ज़्यादा प्यारे लग रहे थे तो मैंने ये लगाए। अगर आप रिम्स नहीं भी लगाना चाहते, आप सिर्फ टायर भी चेंज करवा लें तो भी आपकी गाड़ी बेहतर हो जाएगी। तो ये मेरे पास जो है ये वी एक्स आर है, इसमें दो एयर बैग आते हैं, पावर स्टीयरिंग आता है और इसमें ए बी एस नहीं आता, लेकिन फिर भी इसकी गाड़ी की जो ब्रेक है वो अच्छी है। अच्छा, मैं आपको बता रहा था कि ये बड़े टायर डलवा के गाड़ी की Road grip जो है वो बहुत अच्छी हो जाती है। इवन कि इस गाड़ी को मैंने 120, 130 पे भी चलाया है, टॉप भी किया है, 140 भी इसका पूरा किया है, लेकिन उस पर गाड़ी की जो हैंडलिंग है वो परफेक्ट है। मतलब कहीं से नहीं आपको लगता कि गाड़ी आपकी निकल रही है कहीं पे, या गाड़ी जो है वो ब्रेक नहीं लग रही गाड़ी की, आपको फील कराती कि गाड़ी बहुत अच्छी और जम के चल रही है। अगर आप टायर इसके स्टॉक रखेंगे तो फिर ये आपको चीज़ें नहीं मिलेंगी। तो आजकल तो गाड़ियों की भी प्राइस बहुत है। भले वक्तों में जब मैंने ली थी उस टाइम गाड़ी सस्ती थी, तो लेकिन ये कि जो भी आजकल Fuel के हालात चल रहे हैं तो ये गाड़ी अभी भी value for money है। और हम लोग समझते हैं कि यार गाड़ी की प्राइस बहुत है जी, अब नई गाड़ी 24-25 लाख की, 26 लाख की हो गई है, और क्योंकि वी एक्स आर है तो जी काफ़ी पैसे हैं, इतने पैसे में तो बंदे को कोई और सिटी वगैरह मिल जाती है। भाई Fuel पे भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है ना फिर तो। लेकिन अगर आपकी जेब ज़्यादा देती है तो आप ले जाएं, लेकिन फिर मैं कहूँगा ये छोटी गाड़ी है, इसमें स्पेस अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, आप इजीली इसको चला सकते हैं, आपको कहीं पे पार्क करने वक्त आपको कोई इशू नहीं है। तो ये था एक छोटा सा हमारा Review, और एक एम जी एच एस का हम Review करेंगे। आ, पहले मेरे पास जब थी तब मैंने उसका Review नहीं किया, अब मेरे भाई के पास एक गाड़ी है सिल्वर कलर की, तो इंशाल्लाह हम जल्द उसका Review करेंगे। और एक सी बी आर भी घर में है तो इंशाल्लाह उसका भी Review करेंगे। और वीडियो पसंद आई हुई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
और दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।